क्या आपने कभी पेट के माइग्रेन के बारे में सुना है? जी हाँ, आज हम आपको बताने वाले हैं पेट के माइग्रेन के बारे में। नमस्कार, मैं आस्था स्वागत करती हूँ आपका N27news में। आइए रुक करते हैं इस ताज़ा खबर की ओर। सिर के माइग्रेन के बारे में तो सभी जानते हैं, लेकिन पेट के माइग्रेन के बारे में कम ही लोग जानते हैं। अब आम पेट दर्द को अनदेखा ना करें, पेट का दर्द भी बन सकता है हानिकारक। मैं आपको आज इस वीडियो में बताऊंगी कि कैसा होता है ये माइग्रेन, कैसे करें इसकी पहचान, किन चीज़ों से हो सकती है बीमारी और किन चीज़ों को अपने डेली लाइफस्टाइल में करेंगे तो इस बीमारी से भी बचा जा सकता है। जब पेट में तेज़ दर्द, मरोड़, थकान और उल्टी हो तो आप उसको हल्के में ना लें, क्योंकि इसी को पेट का माइग्रेन कहा जाता है। दरअसल इस पेट के माइग्रेन को एब्डोमिनल माइग्रेन कहा जाता है। आइए जान लेते हैं कैसे करें एब्डोमिनल की पहचान। जब आपको थकान महसूस हो, पेट में तेज़ दर्द हो या मरोड़ और उल्टी हो तो यह एब्डोमिनल माइग्रेन की समस्या हो सकती है। विशेषज्ञों का मानना है कि जिन लोगों को बचपन से ही एब्डोमिनल माइग्रेन की शिकायत है, अक्सर बड़े होकर उनको ही सिर के माइग्रेन की भी समस्या अधिक होती है। वैसे तो ये बीमारी किसी को भी हो सकती है, लेकिन बच्चे और युवाओं को एब्डोमिनल माइग्रेन की शिकायत ज़्यादा पाई गई है। एब्डोमिनल माइग्रेन होने के कारण हम आपको बता देते हैं। दरअसल लंबे समय तक परेशान या किसी प्रकार की चिंतन करते हैं, अस्वस्थ खाना खाने से, जीवन शैली का खराब होना, शराब या किसी भी प्रकार के नशीले पदार्थ का सेवन करने से, नींद पूरी ना होना, ज़्यादा से ज़्यादा तला भुना मसालेदार खाना खाने से इस बीमारी की संभावना अधिक होती है। एब्डोमिनल माइग्रेन के लक्षण को और विस्तार में अच्छे से समझ लेते हैं। जब आपको पेट में तेज दर्द की समस्या अधिक हो रही हो, भूख कम लगे, कुछ खाने पीने का मन ना करे, आंखों के नीचे के डार्क सर्कल साफ नजर आने लगे और पेट का भी रंग पीला होने लगे, तो आपको एब्डोमिनल माइग्रेन की समस्या होने की संभावना हो सकती है। एब्डोमिनल माइग्रेन से बचने के कुछ उपाय हम आपको बता देते हैं। एब्डोमिनल माइग्रेन होने पर आप चाय, कॉफ़ी और चॉकलेट का परहेज करें। फाइबर और पोषक तत्व से भरपूर डाइट आपको लेनी है। साथ ही अपने डाइट में ओट्स, फलों के जूस, हरी पत्तेदार सब्जियां, दही, खिचड़ी, दाल शामिल करने की ज़रूरत है। इसके साथ ही डॉक्टर की सलाह के अनुसार पर्याप्त एक्सरसाइज करने से इस बीमारी से बचा जा सकता है। जब आपको लगातार उल्टी हो रही हो, अधिक कमजोरी महसूस हो रही हो, तब आपको डॉक्टर से संपर्क करने की ज़रूरत है ताकि उसका इलाज जल्द से जल्द हो सके। अक्सर इस बीमारी का इलाज डॉक्टर उम्र और लक्षण के अनुसार करते हैं। यदि ये माइग्रेन सामान्य स्तर पर है तो इसका इलाज आम दवाइयों से हो सकता है, लेकिन समय रहकर अगर इसका इलाज नहीं हुआ तो यह काफ़ी हानिकारक हो सकता है। इसलिए कभी पेट दर्द को नज़रअंदाज ना करें और तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। ऐसी ही जानकारियों के लिए बने रहें N27news के साथ।
आप देख रहे हैं N27news, पकड़ हर खबर पर।